सुबह की स्टार्टिंग हो चुकी है और आज स्टार्टिंग हुई है वॉक के साथ। तो वॉक किया मैंने सबसे पहले और उठी थी पाँच बजे के आसपास। तो 40 मिनट के करीब मुझे आज एक्सरसाइज करनी है। अगर ज्ञानू का स्कूल होता है तो फिर मैं थोड़ा सा दे जल्दी उठ जाती हूँ, लेकिन क्योंकि आज ज्ञानू का स्कूल नहीं था इसलिए मैं आराम से उठी और फिर अपनी वॉक, अपनी एक्सरसाइज, अपना योगा, सारा अपना रूटीन प्रॉपर जो भी होता है पूरा किया। तो फिर उसके बाद में मैं आ गई एक्सरसाइज करने। एक्सरसाइज का टाइमिंग मेरा होता है करीब थर्टी मिनट इस टाइम पे मैंने कर दिया है, क्योंकि मैं बहुत जल्दी weight loss करने का सोच रही हूँ। और खाने पीने में भी आजकल बहुत ज़्यादा परहेज करने लगी हूँ। जैसे अभी तक था मीठा खा लेती थी, अभी मैंने मीठी चाय बिल्कुल छोड़ दी है और मीठा भी बिल्कुल ही नहीं खाती हूँ। जैसे प्रसाद हुआ, कोई ऐसे चीज़ हुई तो थोड़ा बहुत भले ही खा लूँ, वरना नहीं खाती। फिर इतने में एक्सरसाइज किया और जो भी रूटीन था वो फॉलो किया।
नमस्कार जी, कैसे हो आप सभी? I hope आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे, फिट होंगे। तो आज शुरू हो चुका है दिन और मैंने बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के साथ नहीं शेयर की हैं, लेकिन मैंने सोचा कि चलो, पहले माइंड में था कि नहीं करते हैं आज का वीडियो, लेकिन फिर सोचा कि चलो कर ही लेते हैं। तो दिन की शुरुआत हो चुकी है एज यूजुअल जीरे वाला पानी के साथ, और फिर इसके बाद बाकी की जो भी चीज़ें होंगी, जो भी खाऊंगी पीऊंगी, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो क्योंकि अब त्योहार का टाइम है तो इसके चलते ना वेट गेन बहुत ज़्यादा होता है, तो इसलिए मैंने सोचा है कि थोड़ा सा रूटीन अपना फॉलो करने में थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, क्योंकि जो वेट गेन होगा उसको weight loss भी तो करना है। तो इसके चलते मैंने सोचा है कि थोड़ा सा चलो पहले से ही स्टार्टिंग कर दो, तो वो चीज़ें फिर बाद में दिक्कत नहीं देंगी। अगर आपका वेट एक बार गेन हो गया तो फिर वेट मेंटेन करने में बड़ी कठिनाई होती है, क्योंकि मैंने वो चीज़ें झेली हैं। लेकिन मेरा वेट गेन होना वो तो तय था कि सभी का होता है। तो फिर मैं जितना मेरा ज्ञानू होने के पहले मतलब पचास उनचास ऐसे होता था, उतना मैं आज तक नहीं कर पाई हूँ। लेकिन फिर भी मैंने बहुत वेट कम किया है, बीस किलो के करीब मैंने अपना वेट कम किया है। और वो चीज़ें मैंने काफ़ी टफ तरीके से की थी, मतलब बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज किया था, खाने पीने में बहुत अपना रूटीन एकदम मेंटेन रखा हुआ था। हालांकि मैंने कोई भी सप्लीमेंट नहीं लिया, कोई भी बाहर की चीज़ें नहीं ली, जैसे ग्रीन टी हो गया, ये सारी चीज़ें मैंने नहीं ली, घर के चीज़ों से मैंने weight loss किया है। तो उसी को मैं आपको बता मतलब मैं आपको बताती हूँ कि मैं कैसे weight loss मैंने अपना किया है और आप घर की चीज़ों में बिना तामझाम किए कैसे आप अपना weight loss कर सकते हो।
weight loss जब भी आपको करना हो, सबसे पहले ध्यान रखना है कि ओवर ईटिंग ना हो और पानी ज़्यादा पिए। ये दो बेसिक नियम होते हैं, इनके बाद आपका वेट गेन नहीं होगा, जितना है उतने पे रह जाएगा। और भूख से हमेशा कम खाइए, जैसे भूख है दो रोटी की तो आप दो रोटी नहीं, सिर्फ़ डेढ़ या एक रोटी खाइए। धीरे धीरे कम करिए, उसके बाद आप चावल और आटा कम कर दीजिए, बंद नहीं करना है, कम करना है और बाकी सारी चीज़ें आप खा सकते हो। जैसे चने का सैलेड हो गया, बेसन की रोटियाँ हो गई, ये सारी चीज़ें आप बड़े आराम से खा सकते हो। ये हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छी होती हैं और साथ ही साथ ग्लूटेन फ्री भी होती हैं। तो चलो खैर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
जीरे वाले पानी के बनाने का सबसे अच्छा नियम होता है कि आप उसको रात में भिगो दो, फिर अच्छे से बॉईल कर लो और बस उसको छान के पी लो। और अगर आप और ज़्यादा इफ़ेक्टेड करना चाहते हो तो जो जीरा बचता है ना उसको चबा चबा के अच्छे तरीके से खाइए तो ये और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाता है। वरना आप इसको सब्ज़ी की सब्ज़ी में छौंकने में भी काम कर सकते हो। तो उसके बाद ये रहा खाना। खाना मैंने सबसे पहले सबको दे दिया, फिर उसके बाद मैंने खा लिया। और आज थी खाने में काली दाल, नींबू का अचार और मिर्ची जो मैंने हल्की सी रोस्ट कर ली थी और सब्ज़ी लीफी वेजीज आज बनाई थी। तो ग्रीन ग्रीन सब्ज़ी खाने का अपना ही अलग मज़ा होता है। और फिर उसको काली दाल और एक रोटी ले ली। अगर मुझे रोटी एक और लेनी होगी तो मैं बाद में लूँगी, अभी मैंने साथ नहीं ली है। तो साथ में इसलिए नहीं लेती हूँ क्योंकि कभी-कभी होता है ना कि जैसे थाली में मैं रख लेती हूँ तो फिर मुझे फेंकना नहीं पड़, मतलब फेंकना नहीं पसंद है, तो मैं उसको खा जाती हूँ और वो हो जाती है मेरी ओवर ईटिंग। तो अभी क्या है कि अगर मेरा मन किया तो मैं लूँगी, अगर नहीं मन किया तो फिर मैं नहीं लूँगी। तो ये हो गया। और उसके बाद फिर खाना पीना खाने के बाद मैंने सारा काम निपटाया और रेस्ट किया। तो तीन बजे के करीब जब उठी तो ये थोड़ी सी लैया थी और ये वाली लैया घर में बनाई जाती है। तो इसको पहले चावल बॉईल करके, चावल नहीं धान बॉईल करके फिर कूटते उठते हैं। तो ये वाली लैया मैंने खाई और ये आई है मिश्रा जी के मामा के घर से, तो वहाँ की थी, तो मैंने इसको खाया और फिर शाम के खाने की तैयारी कर ली। तो आज ज्ञानू ने बोला था कि उसको खाना है पाव भाजी, तो मैंने भी सोचा कि चलो पाव भाजी बना लेते हैं, जिसमें कि मैं भाजी ज़्यादा ले लूँगी, पाव मैं कम लूँगी अपने लिए।
तो ये मैंने शिमला मिर्च भी डाल दी, आधी मैंने डाला है क्योंकि हम तीन ही लोग हैं, मैं, मिश्रा जी और ज्ञानू।
तो अभी समय आ गया है भाजी में तड़का लगाने का, और तड़का ही बहुत ही कम तेल के साथ लगा रही हूँ क्योंकि अगर आपसे कोई पूछे आप पाव भाजी खा के weight loss कर सकते हो तो आप बोल देना हाँ भाई हम कर सकते हैं।
तो इसी तरह से मैंने भी बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाल के और फिर उसके बाद इसी में सब्जियों को पका लिया है। और सब्जियां जब पक जाएंगी तो फिर उसको अच्छे से मैश करेंगे। अभी जैसे मैंने तड़का लगाया है वैसे ही लगा देना आप लोग भी। और फिर उसके बाद इसको आप weight loss जर्नी में भी खा सकते हो अगर आप weight loss कर रहे हो तो, क्योंकि मेरा टारगेट है कि एक हफ्ता में मैं कम से कम तीन से चार किलो वज़न घटाऊं। तो देखते हैं, अगर होगा तो भी आप देखोगे, नहीं होगा तब भी आप देखेंगे। पिछली बार तो मेरा एक हफ्ते में, एक हफ्ते और एक दिन में, मतलब कि पूरा आठ दिन में मेरा एक किलो कम हुआ था। अब की देखते हैं कितना कम होगा, तो उसी जो भी होगा वो आप लोगों को दिखाऊंगी। हालांकि फिर इधर भी मैंने तेल डाला और इधर भी पका, लेकिन फिर भी ये उतना ज़्यादा तेल नहीं है कि नुकसान करे, क्योंकि ये जितना भी तेल है सारा तेल आप ही नहीं खाने वाले हो, आपके साथ बहुत सारे लोग घर के जो हैं वो सारे लोग भी खाने वाले हैं। तो फिर मैंने प्याज और इन सारी चीज़ों का तड़का लगाया फटाफट से, और खाने के लिए रेडी करना था क्योंकि मेरा ज्ञानू ना बिल्कुल आसपास घूम रहा था। बच्चों का हो ही जाता है कि जैसे उनकी पसंद की चीज़ें बन रही हैं ना तो फिर वो किचन छोड़ के जाने वाले नहीं हैं। और बच्चों से ज़्यादा ना तो हमारे घर में एक और बच्चे हैं जो बच्चों के मतलब ज्ञानू के पापा हैं, वो और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, तो उनका भी वही हाल होता है उन दोनों लोगों का। फिर आसपास घूमेंगे। तो फटाफट से मैंने पाव भाजी बनाई। हालांकि मैंने पाव सिर्फ एक ही लिया है, लेकिन मैंने भा-, भाजी भर के कटोरा लिया था। बाद में एक ज्ञानू ने दे दिया था जिसको मैंने फिर से नहीं खाया, मतलब मैंने खाया सिर्फ एक ही। तो फटाफट से पाव तो बन गई, अब तैयारी करते हैं भाजी बनाने की। और जब पाव भाज सॉरी भाजी बन गई, पाव बनाने की तैयारी करते हैं। और जब भाजी बन जाए तो उसमें लास्ट में पाव भाजी मसाला आता है, उसको ऐड कर देना, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आपके पास धनिया है, धनिया भी ऐड कर देना, क्योंकि मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं ऐड किया है। और अभी टाइम हो गया है पाव सेकने का। पाव सेकने के लिए सबसे पहले बटर डालेंगे, बटर में थोड़ा सा मसाला डालिएगा और फिर उसको सेक लीजिएगा, बड़ा ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये काम हो गया। उसके बाद फिर खाने की तैयारी करते हैं। और जब मैं शाम को खाना खाती हूँ या फिर कोई भी चीज़ खाती हूँ, वैसे कोशिश होती है कि मैं सिर्फ लिक्विड फॉर्म में जो चीज़ें होती हैं उनको कंज्यूम करूँ शाम में, लेकिन आज पाव भाजी बना था तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो खाते हैं। और तो मैं जब खाती हूँ तो फिर उसके बाद मैं करीब चालीस मिनट तक टहलती हूँ, चालीस मिनट बीस मिनट, मतलब कुछ ना कुछ ऐसा टाइम होता है जिसमें मैं छत पे जाती हूँ और टहलती हूँ। तो मेरा जो भी खाया पिया होता है वो पच जाता है। और कोशिश रहती है कि मैं शाम के सात से पहले पहले खा लूँ। उसके बाद शाम के सात के बाद फिर मैं खाने वाली कोई भी चीज़ नहीं खाती हूँ, मैं सिर्फ पीने वाली चीज़ें खा पीती हूँ। और ये रहा पाव भाजी, तो ये ज्ञानू और ज्ञानू के पापा के लिए है। उसके बाद मैं अपना एक लेके गई थी खाने के लिए, लेकिन ज्ञानू ने मुझे फिर से पकड़ा दिया, तो मैंने उसका भी फिर उसको वापस किया क्योंकि उसे लग रहा था कि मम्मा का कम है, तो मैंने उसको समझाया कि मेरा कम नहीं है। और इसी के साथ आज का वीडियो भी ख़त्म होता है। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब करना। बाय।